जैन दोस्तों महरीश आपको आपके अपने येट्यूब चैनल हरीश फिचकल एकरणीपी सौध करता हूँ दोस्तों आज हम SSTJD वाले बच्चों के लिए बहुत जरूरी सुचनल लेखे आया है तो दोस्तों आज हम बता दें जो SSTJD वाले बच्चे हैं जिनका की क्या नाम है फिचकल डेट नोटिफिकेशन आउट हो गया जिनका की फिचकल, क्या नाव है, पंद्रा अप्रेल से चालो हो गया, 15 अप्रेल से चालो हो जाएगा, 15 अप्रेल से चलेगा, 15 अप्रेल 2023 से, जिनका की notification आउट हो चुका है, तो दोस्तों, आप सब क्या नाव है, हम बताना चाहेंगे, कि जो अभी रणिंग अपना इस्टार्ट ने की हैं जो बच्चे अभी अपना रणिंग इस्टार्ट ने की हैं तो ओ सब भी अपना रणिंग इस्टार्ट करने क्योंकि रेजल्ट आने के बाद आपके पास समय नहीं रहेगा और आप सब जल्दी बाजी में ज्यादा परिय पारी में लग जाए और ज्यादा ज्यादा मेनत करिए और दोस्तों जो अभी रणिंग कभी किये नहीं है जो अभी चालू करना चाहते हैं तो उनसे हमारा निवेदरन की पहले आप 3-4 दिन तीन से चाल दिन एकदम हलके रणिंग करना वार्मप टाइब कम से कम 35-40 मिनट इसके बाद अपना एकसरसाइज करना तीन-चार दिन के बाद आप अपना 5 किलो मीटर चेक करना यदि आपका 5 किलो मीटर 26-27 मिनट में आ गया तो जान लिजे पंदा दिन में आपका रेस निख कर जाएगा कोई दिक्कत नहीं होगा तो आप जादा परियास मत करना परियास करने के मतलब ही कि जादा इस्टार्ट मत लगाना क्योंकि इस्टार्ट एदि आप जादा लगाएंगे तो आपके सीम पेन होने की जादा चांस रहेंगे आप हलका रणिंग एक दिन करना इसक 30 मिनट में आ जाएगा तो आपका रेस कॉलिफाई हो जागा कोई दिक्कत नहीं है तो दोस्तों और आप सब डाइट पे अपने विशेज द्यान देना डाइट आपको क्या नाम है अपने इसाब से जो आपके पास पास्बूल हो सकेगा जितना उतना लेना सबसे ज़रूरी इससे आपके अंदर जो है इनर्जी पूरा रहरा रहएगा कोई दिक्कन नहींMA और दोस्तों आप एदे हमारे बातों को ध्यान देंगे तो आपका रेस क्वालिफाई हो जाएगा कोई दिक्कन नहोंगा जये जये भारत